हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते सैटरडे और संडे के बीच में Iran ने लगभग 300 से भी अधिक मिसाइल्स दागे Israel के ऊपर, जिसके बारे में ये कहा गया कि ऑलमोस्ट 99% जो मिसाइल्स या रॉकेट्स थे उसको Israel के डिफेंस सिस्टम ने कंप्लीट तरीके से डिफ्यूज कर दिया गया और उसके बाद Israel के डिफेंस सिस्टम की बढ़ चढ़कर तारीफ की गई। लेकिन अब रिपोर्ट ये आ रहा है कि Israel को अपने आप को डिफेंड करने में बहुत बड़ा अमाउंट खर्च करना पड़ा। इस वीडियो में हम इसी के बारे में कुछ और जानेंगे और साथ में हमें ये भी समझ में आ जाएगा कि क्यों geopolitics में कहा जाता है कि डायलॉग और डिप्लोमेसी फर्स्ट और लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस होता है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये टाइम्स ऑफ Israel का आप आर्टिकल देख सकते हैं, जहां पे बहुत ही साफ और स्पष्ट शब्दों में कहा गया है कि Israel, यूएसए और भी कुछ वेस्टर्न कंट्रीज Iran को बहुत हल्के में लिए थे। इसी महीने के शुरुआत में डेमास्कस सीरिया में Iran के कॉन्सुलेट के ऊपर अटैक किया जाता है, जिसमें Iran के सात हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स की जान जाती है। उसके बाद Iran ने यह प्रॉमिस किया था कि वो इस अटैक का बदला लेगा। हालांकि इसके पहले भी फॉरेन सॉइल में Iran के बहुत सारे ऑफिशियल्स को असैसिनेट किया गया है, लेकिन हम ये कह सकते हैं कि जिस तरीके से Iran ने इस अटैक का बदला लिया, इसके बारे में Israel या वेस्टर्न कंट्रीज को अंदाजा नहीं था। एक बात मैं दोबारा स्पष्ट कर दूं कि मैं पर्सनली किसी को सपोर्ट या किसी को अपोज नहीं कर रहा हूं। एज एन इंडियन हमारे लिए बेहद जरूरी है कि हम जियोपॉलिटिकल न्यूज को देखें और उसे समझें कि किस तरीके से हर वक्त जो टेंशन है उसे बातचीत के माध्यम से ही हम सुलझाने का प्रयास करें। उसके बाद Israel हो गया, यूएस हो गया और भी कुछ वेस्टर्न कंट्रीज वो और डिमांड कर रहे हैं कि वो Iran के ऊपर सैंक्शन लगाएं। Iran के ऊपर ऑलरेडी इतना सैंक्शन लगाया जा चुका है कि शायद ही कोई ऐसा स्कोप होगा जिससे अब कोई फर्क पड़ने वाला है Iran को। वहीं दूसरी तरफ हम देख सकते हैं कि अगर आप बहुत सारे देशों के ऊपर सैंक्शंस लगा देंगे तो जितने जो सैंक्शन कंट्रीज है वो वो एक अपना अलग ग्रुप क्रिएट कर लेंगे। उसके बाद क्या होगा कि आपका जो सैंक्शंस का जो इफेक्टिवनेस है वो खत्म हो जाएगा, जो कि हम बहुत ही बेस्ट तरीके से देख सकते हैं रशिया यूक्रेन के वॉर में। वैसे तो ये कहने की जरूरत नहीं है कि Israel को खुले तौर पे सपोर्ट यूएस, बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज और बहुत सारे अरबिक या मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज कर रहे हैं, और शायद ये सबसे बड़ा रीजन है कि क्यों Israel रैंडम तरीका से गजा में अटैक कर रहा है। उसके बावजूद Israel को अपने आप को डिफेंड करने में बहुत ही ह्यूज प्राइस पे करना पड़ रहा है, जहां पे अगर हम सिर्फ इस आर्टिकल की माने तो एक रात में अपने आप को डिफेंड करने के लिए Israel को एक बिलियन अमेरिकन डॉलर से भी अधिक खर्च करने पड़े। ध्यान रखिएगा ये सिर्फ मिनिमम अमाउंट है। अगर हम सिंपल अगर हम एग्जांपल ले असॉल्ट राइफल का, तो असॉल्ट राइफल में भी बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं, तो वैसे ही जो डिफेंस सिस्टम होता है उसमें भी काफी अलग अलग टाइप के वेरिएंट होते हैं। तो जो सबसे कम कीमत का डिफेंस सिस्टम में मिसाइल्स लगते हैं उसका कीमत कुछ पड़ता है वन मिलियन अमेरिकन डॉलर्स, और जो मैक्सिमम लगता है वो लगता है 3.5 मिलियन अमेरिकन डॉलर्स। तो कहने का मतलब है कि ये बहुत ही बेयर मिनिमम प्राइस बताया जा रहा है। इसके अलावा भी अगर कोई भी देश इंटेलिजेंस गैदरिंग करता है तो उस इंटेलिजेंस गैदरिंग में भी काफी सारे पैसे खर्च होते हैं। उसके बाद जो फोर्सेस का मूवमेंट होता है उसमें भी काफी खर्च होते हैं और बहुत सारे टेक्नोलॉजीज को आपको इंजेक्ट करना होता है। कहने का मतलब है कि ओवरऑल जो प्राइस होता है अटैक का या अपने आप को डिफेंड करने का, वो प्राइस काफी बढ़ जाता है। और अगर आप इसी चीज को थोड़ा सा और एनालिसिस करेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इन सब चीजों का जो प्राइस है वो कहीं ना कहीं जो कॉमन सिविलियंस है Israel का उनको ही पे करना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कहीं पे भी वॉर होता है या कहीं पे भी एटमॉस्फेयर बिगड़ता है तो उस चीज का जो इम्पैक्ट है वो सिर्फ और सिर्फ वहां के कॉमन सिविलियंस को ही पे करना पड़ता है। ऐसे मल्टीपल रिपोर्ट्स पब्लिश हुए जहां पे ये बताया जा रहा है कि जब से हमास और Israel वॉर में आए हैं तब से बहुत सारे जो यंगस्टर है Israel में वो सिगरेट हो गया, अल्कोहल हो गया या ऐसे ही इंटॉक्सिकेंट का जो कंजम्पशन है वो बढ़ गया है। और ये सब बहुत ही कॉमन फिनोमिना होता है किसी भी एरिया में जहां पे वॉर या वॉर लाइक सिचुएशन हो। वहीं पे फॉर्मर Israel के chief of staff जो कि फाइनेंशियल डिवीजन में काम करते थे, अगर उनकी माने तो उनका कहना है कि Israel को अपने आप को डिफेंड करने में ही लगभग कुछ एक बिलियन से लेके 1.35 बिलियन तक उनको खर्च करना पड़ेगा। ध्यान रखें ये बिलियन है, मिलियन नहीं है। ये अमाउंट अपने आप में इतना बड़ा हो जाता है कि भले Israel अपने आप को डिफेंड कर ले रहा है, लेकिन उस डिफेंस का कॉस्ट इतना बढ़ जाएगा कि देश की जो इकॉनमी है वो वो कहीं ना कहीं हिल जाएगी कंप्लीट तरीके से। और क्योंकि ऑलमोस्ट 99% जो रॉकेट्स या मिसाइल्स थे उसको डिफ्यूज कर दिया गया, अगर हम एक सिचुएशन मानते हैं जहां पे ये 99% ना होकर ये सिर्फ 90% होता, तो अगर 10% भी मिसाइल्स या रॉकेट्स आके गिरे होते Israel में तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर खराब होता उस इंफ्रास्ट्रक्चर को सही करने में जो कॉस्ट इन्वॉल्व होता तो वो भी इसी वॉर डैमेज में कैलकुलेट होता है। इसी आर्टिकल में आगे बढ़ के ये मालूम पड़ता है कि लगभग 30 क्रूज मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया था Iran के द्वारा, जहां पे 25 को इंटरसेप्ट कर लिया जाता है। एग्जैक्टली ये नहीं बताया गया है कहीं पे भी कि कितने जो मिसाइल्स थे वो सक्सेसफुली लैंड हुए हैं Israel के टेरिटरी में। लेकिन कुछ बातें इन सब आर्टिकल्स को पढ़ने के बाद हमें समझ में आ जाता है कि पहला और आखिरी लाइन ऑफ डिफेंस हर वक्त डायलॉग और डिप्लोमेसी ही होना चाहिए। दूसरी बात, चाहे आप किसी के ऊपर अटैक करें या अपने आप को डिफेंड करें तो उसमें काफी कॉस्ट इन्वॉल्व होता है। और तीसरा और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि खुद लोग जो Israel में रह रहे हैं वो अपने सरकार के जो एक्शन है उसको क्रिटिसाइज कर रहे हैं और बढ़ चढ़कर मास प्रोटेस्ट हो रहा है Israel में। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.